Hello my all lovely students, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, पढ़ाई भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे, ठीक है। स्टूडेंट्स, आज जो लेक्चर है ये साइंस का लेक्चर है, Class-8 का चैप्टर फर्स्ट हम लोग पढ़ रहे हैं, Crop Production and Management आपके चैप्टर फर्स्ट का नाम है, ठीक है। जिसमें हम पहले, इसके पहले हम पढ़ चुके हैं एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस पढ़ चुके हैं, खरीफ फसल, रबी फसल, ये सारी चीज़ें हम प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं। बच्चों, एक ही लेक्चर में स-, पूरा चैप्टर कंप्लीट नहीं हो सकता, इसे हम कई पार्ट में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आप लोग परेशान मत होइए, आपका स्टेप बाय स्टेप कई पार्ट में पूरा लेक्चर कंप्लीट होगा, पूरा चैप्टर, पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट होगा, ठीक है। आपको बस चैनल को विजिट करते रहना है और आराम से बैठ के घर पे स्टडी करनी है, ठीक है। प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा है उसे एक बार रिवीजन कर लेते हैं। प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा है basic practices of crop production, ठीक है। Crop Production का जो एक सीक्वेंस है वो हमने पढ़ा था, ठीक है। वो सीक्वेंस क्या था? सबसे पहला preparation of soil, sowing, adding manure and fertiliser, irrigation, protection from weeds, harvesting, storage. ये है सीक्वेंस Crop Production का, ठीक है। किसी भी फसल के उत्पादन का ये एक सीक्वेंस है, ठीक है। ये हमने जाना था। इस सीक्वेंस में हमने सबसे पहला जो पॉइंट है प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, इसको स्टार्ट किया था, जिसमें हमने जाना था कि मिट्टी को कैसे ढीला करते हैं, इसकी सिंचाई का क्या महत्व है, मिट्टी को टर्न करने का क्या बेनिफिट मिलेगा, ये सारी चीज़ें हमने प्रीवियस लेक्चर में जाना था, ठीक है। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे agricultural implements. Agricultural implements की सीरीज में देखते हैं। It is required to break soil cluster to get better harvest before seeds are sown. बीज को बोने से पहले हम जो मिट्टी का जो गुच्छा होता है उसे तोड़ने का काम करते हैं, जो क्लस्टर होते हैं, ठीक है। मिट-, मिट्टी जगह जगह इकट्ठी हो जाती है, उसे हम तोड़ने का काम करते हैं। और इस सीरीज इसमें इसको जो जिससे होता है, जिस टूल का यूज़ किया जाता है मिट्टी को समतल करने में और मिट्टी के जो गुच्छे हैं उसे तोड़ने में, ये जो टूल्स हैं उसमें है Plough, Hoe एंड Cultivator, ठीक है। इसमें आपका हल हो गया, हो का में देखिए कई सारी चीज़ें आ जाती हैं, कुदाल, फरसा जिसे हम नॉर्मली ऐसे कहते हैं, और एक इसमें यहाँ पे जो हो का सेंस है वो भी एक Plough की तरह ही होता है, ये है आपका, ठीक है। ये, ये सारे टूल्स हैं जो कि मिट्टी का जो क्लस्टर है, जो बंच है मिट्टी का, उसे तोड़ने का काम करता है, ठीक है। और Cultivator यानी कृषक जो यूज़ करते हैं, ट्रैक्टर वगैरह जो यूज़ होता है, ठीक है, ये भी आपका एक टूल्स है, ठीक है। ये मेन टूल्स हैं इस पर्पज़ के लिए, यानी मिट्टी को प्लेन करने के लिए और उसका जो गुच्छा बन गया है उसे तोड़ने का ये टूल्स है, ठीक है। सबसे पहले टूल के बारे में पढ़ते हैं Plough यानी हल, आप सब लोग जानते हैं। पहले ये फिगर देख लीजिए आप लोग अच्छे से, ये देखिए पहले ऐसे ही हल का यूज़ होता था ना, दो बैल होते थे, एक ऐसे लकड़ी का लकड़ी से बना हुआ होता था और उसमें जो उसकी जो ब्लेड होती थी वो आयरन की होती थी, ठीक है। ये है आपका हल और ये देखिए बैल और एक किसान पूरे खेत को जोतने का काम करता था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं स्टेप बाय स्टेप इसके बारे में जानते हैं। फिगर आप लोगों ने देख लिया अच्छे से। पुराने समय में, वन सेकेंड, पुराने समय में हल का उपयोग होता था टीलिंग द सॉइल, मिट्टी की जुताई करने में, खरपतवार हटाने में, फर्टिलाइजर्स खाद ऐड करने में, crop and turning the soil और मिट्टी को पलटने में भी, मतलब जो क्रॉप थी उसमें मिन जो फर्टिलाइजर्स था उसे ऐड करना, खरपतवार को हटाना, ठीक है, मिट्टी को टर्न करना, क्योंकि जब हम हल से जुताई करते हैं तो नीचे की जो लेयर होती है वो अपर हो जाती है, अपर लेयर नीचे चली जाती है, ठीक है, मिक्स हो जाता है ना, टर्न हो जाती है मिट्टी। और ये किसका बना हुआ था? वुड का बना हुआ था और it is made of wood and is driven by a pair of bulls. और इसको किसके द्वारा? दो बैल इसको ड्राइव करते थे, ठीक है, दो बैलों की जोड़ी। और other animal such as horses and camels, और अदर एनिमल भी इसका, इससे मतलब अदर एनिमल का भी यूज़ किया जाता था इस, इससे का यूज़ करने में, जैसे आपका हॉर्स हो गया या कैमल्स हो गया, यानी घोड़े, ऊँट और दो, दो बैलों का तो जनरली सब लोग जानते हैं, लेकिन घोड़ों का भी यूज़ होता था, कैमल्स का भी यूज़ होता था, ठीक है। ये क्या करते थे? It comprises a strong triangular iron called ploughshare. इसमें जो एक इसका जो ट्रायंगल था, स्ट्रॉन्ग ट्रायंगल था आयरन का, ये है आपको देखिए, ये आपका क्या है? ट्रायंगल, ठीक है। इसे हम कहते थे Plough शेयर, ठीक है। और उसके बाद है अब main part of the plough is plough shaft along of wood. और ये जो लकड़ी होती थी लंबी सी, ठीक है, ये जिससे कनेक्टेड होता था, इसे हम कहते थे Plough सॉफ्ट, ठीक है, ये जो लकड़ी है ना इसे। At one end of the shaft there is a handle and beam which is placed on the bull's neck on the other end. और इसमें क्या होता था, जो शाफ्ट होता था उसका एक हैंडल जो होता था वो जो बैल होते थे उनके नेक पे रखा होता था, ठीक है। पिक्चर में देखिए आप लोग, ये है ना, ये जो हैंडल है, ये जो लकड़ी का है जो बैल के नेक पे है, ये क्या है, इसका हैंडल है, ठीक है। इसका एक एंड बैल के नेक पे यानी गर्दन पे रखा होता था, ठीक है। On the plough can be easily handle by a pair of bulls and a man. और ये जो हल है इसको आसानी से कैसे कैरी किया जा सकता था, दो बैल और एक आदमी पूरे खेत की जुताई कर सकता था, ठीक है, बहुत ही आसानी से। Nowadays the original wooden plough is rapidly being substitute by iron plough. आज के टाइम में जो ओरिजिनल जो लकड़ी का जो हल होता था वो चेंज हो गया है किसमें, आयरन यानी लोहे में कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। जैसे आपका ये है, देखिए ये आपका मॉडर्न हो गया। ओ sorry, one second one second, देखिए ये ये फिगर देखिए, ठीक है, ये क्या है, आयरन का बना हुआ है, ठीक है।
चलिए अब देखते हैं हो के बारे में जानते हैं। देखिए हो का यहाँ पे इस, इस टूल से लिया गया है, लेकिन अब जनरली इसका मतलब होता है कुदाल, फरसा, जो भी वो सब भी हो की कैटेगरी में ही आता है, ठीक है। ये सिंपल टूल है, ये बहुत ही सिंपल टूल है। इसमें एक लॉन्ग रॉड होता है। उफ, ये जो रॉड होता है ये वुड या लकड़ी का हो सकता है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि ये, अ, आयरन, आयरन का ही हो, ये लकड़ी का भी हो सकता है। सॉरी चिल्ड्रेन, कुछ बर्ड्स डिस्टर्ब कर रही हैं। At one of its end there is a strong broad and bent plate of iron that functions like a blade. और इसके एक एंड पे यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग आयरन की प्लेट ब्लेड होती थी, ठीक है। ये जो प्लेट है ये आयरन की है। सॉरी कुछ ज़्यादा ही खिचड़ी बन गई, वन सेकेंड। हाँ, ये जो आपकी प्लेट है, ठीक है, ये आयरन की है और ये कैसे वर्क करती है, जैसे एक ब्लेड वर्क करे, ठीक है। इसका यूज़ किस लिए होता है? रिमूविंग वीड्स, खरपतवार हटाने में, मिट्टी को लूज़ करने में यानी मिट्टी को ढीला करने में, और इसे जानवरों द्वारा भी खींचा जाता है, ठीक है, इसे जानवरों द्वारा भी खींचा जाता है। इसका मैं आप लोग को फिगर में बताती हूँ, फिगर से आप लोग को समझ में आ जाएगा। वेट, ये है, देखिए ये है आपका हो, देखिए यहाँ पे ये इसकी प्लेट है आयरन की और ये रॉड है, इसमें ये जो लगी हुई है एक हैंडल जिसे एक, और इधर का पोर्शन जानवरों से अटैच है, ठीक है। तो ये जानवरों द्वारा भी खींचा जाता है। इसका एक और एग्जाम्पल है सी, समझ में आया आप लोग को? ये है आपका हो, <laughs> ये बैल नहीं, ये जो है टूल, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं उसके आगे क्या था। ये तो आप लोगों ने अच्छे से समझ लीजिए लिया हो का यूज़ कैसे होता है, ठीक है। अब देखते हैं Cultivator. Cultivator का हिंदी मीनिंग क्या होता है? किसान, कृषक, ठीक है। Nowadays tractor driven cultivators are extensively used for ploughing. आज के टाइम में ट्रैक्टर का यूज़ ज़्यादा, ट्रैक्टर सॉरी, आज के टाइम में ट्रैक्टर का यूज़ होता है ज़्यादातर किसानों के द्वारा खेत की जुताई करने में, ठीक है। अब हल का यूज़ नहीं होता है, नहीं होता है मतलब ना के बराबर होता है, ज़्यादातर यूज़ होता है ट्रैक्टर खेत की जुताई करने में, ठीक है। The use of cultivator reduces, reduces labour and time. और ये जो आपका Cultivator है यानी ये जो ट्रैक्टर है आपका, ये टाइम भी कम लगाता है, ठीक है, और इसमें लोगों की ज़रूरत भी कम पड़, मेहनत भी कम लगती है, sorry, reduce labour and time, इसमें मेहनत भी कम लगती है और समय भी कम लगता है, खेत की जुताई भी बहुत अच्छे से हो जाती है, ठीक है।
तो ये तीन इंपॉर्टेंट टूल्स थे, थ्री मेन टूल्स थे जिसके बारे में आप लोगों ने पढ़ा, ठीक है। अब है उसके बाद Sowing यानी बुआई, ठीक है। मिट्टी को प्रिपेयर हमने कर लिया, तो अब उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, उसमें बीज बोना, ठीक है। Sowing is a second step undertaken for production of crop. आपका Sowing यानी जो बुआई करना है वो सेकेंड स्टेप है, दूसरा स्टेप। पहला स्टेप था प्रिपरेशन ऑफ सॉइल जो कि हमने कर लिया, ठीक है। अब दूसरा स्टेप है कि क्रॉप का production. Before sowing it is important to select the good quality clean and healthy seeds. खेत बुआई करने से पहले सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है अच्छी क्वालिटी का बीज सेलेक्ट करना, जो कि क्लीन हो, हेल्दी हो और क्वालिटी भी उसकी बहुत अच्छी हो। To get high yield of crop. Yield का मतलब क्या होता है? यील्ड यानी उपज, जिससे कि जो क्रॉप है, फार्मर है, वो क्रॉप की उपज अच्छी, अच्छी पैदावार उन्हें मिल सके। अगर बीज अच्छी क्वालिटी का होगा, हेल्दी होगा सीड्स, तो उससे उपज भी बहुत अच्छी होगी, ठीक है। इसलिए किस-, किसान प्रीफर करते हैं कि हाई यील्ड का बीज हो, यानी अच्छी उपज वाला बीज हो जिसकी बुआई करें, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा जो भी मैंने आप लोग को पढ़ाया, ठीक है। और अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। और आप लोग परेशान मत होइए, आपका सिलेबस कवर हो जाएगा, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। अभी अगर आप लोग को पसंद आता है, समझ में आती हैं चीज़ें, तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। अगर आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे मुझे बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। Thank you so much for listening me. और विजिट करते रहिए आप लोग, ठीक है। आप लोग को प्लेलिस्ट में जाके, Class-8 की प्लेलिस्ट में जाके आप अपना सारा लेक्चर देख सकते हैं, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। Be happy, stay healthy, have a good day, bye bye.